नमस्कार, Chakravyuh में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मुकेश राजपूत और आज Chakravyuh में सवालों के घेरे में है भारतीय जनता पार्टी के Cabinet Minister Krishnalal Panwar साहब। आपके पास ट्रांसपोर्ट है, आपके पास हाउसिंग है और जहां तक ट्रांसपोर्ट का सवाल है, ट्रांसपोर्ट को हर एक राज्य में ही सबसे ज़्यादा भ्रष्ट डिपार्टमेंट माना जाता है। आप क्या कहेंगे?
इसमें माननीय मनोहर लाल खट्टर जो भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, जिन्होंने मुझे परिवहन और आवास की जिम्मेवारी सौंपी गई है। हरियाणा प्रदेश का जो परिवहन विभाग है, जैसे आपने कहा इसमें करप्शन है, करप्शन नहीं है, लेकिन पूर्व की सरकारों में जो हरियाणा रोडवेज़ का अपना पूरे हिंदुस्तान में नाम होता था, जो नंबर वन पर आती थी, गलत लिए गए फैसले की वजह से आज हरियाणा रोडवेज़ है, इसका घाटा एनुअल साढ़े चार सौ करोड़ है। और मौजूदा मौजूदा सरकार कैसे हरियाणा रोडवेज़ में सुधार आए, हम अनेक प्रकार की योजनाएं बना करके इनमें सुधार करने की कोशिश कर रहे हैं।
जहाँ तक हम जानते हैं वहाँ पर तो जो हरियाणा रोडवेज़ का नाम होता था वो पूरे भारत में अच्छे राज्यों में जो रोडवेज़ चल रही है उस हिसाब से होता था। इनाम लेने आपके मंत्री लोग भी जाया करते थे कि सुविधाएं बहुत अच्छी हैं और हरियाणा रोडवेज़ का जब रोड पे निकलती थी तो एक बहुत ही आप कहेंगे इज्जत पाती थी। लेकिन अब जो हरियाणा रोडवेज़ के कर्मचारी हैं उनको रोड पे लाने की तैयारी कर रही है आपकी सरकार।
इसलिए हरियाणा रोडवेज़ का जो नाम था, हरियाणा रोडवेज़ अब भी नंबर वन रहेगा। इसके लिए हम कई स्कीम लेकर आ रहे हैं। हम निश्चित तौर पर हरियाणा रोडवेज़ का जो नाम था उससे भी आगे बढ़ाने का आज की मौजूदा सरकार करेगी और उसमें पूरा प्रयासरत हूँ।
लेकिन अभी तो जो आप स्कीम ला रहे हैं वो तो निजीकरण की है, आप नई बसें ला रहे हैं लेकिन प्राइवेट लोगों के ज़रिए, और इसका काफ़ी विरोध हो रहा है, जगह जगह पे नारेबाजी हो रही है आपको लेकर, मुख्यमंत्री को लेकर, सरकार को लेकर।
इसके लिए हम हरियाणा प्रदेश के अंदर एक स्कीम लेके आए हैं पर किलोमीटर के हिसाब से। इसकी आज एक नेसेसिटी भी है, क्योंकि हरियाणा प्रदेश के अंदर एक दिन के अंदर 33 लाख लोगों को बस सुविधाओं की यात्रा की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन आज हम हरियाणा रोडवेज़ केवल 13 लाख लोगों को सुविधा दे पा रहे हैं।
हरियाणा रोडवेज़ के अंदर बयालीस सौ बसों का बेड़ा है, जिसमें अड़तीस सौ बसें आज रूट पर चल रही हैं, चार सौ बसें यार्ड के अंदर खड़ी हैं।
क्यों खड़ी हैं?
उसके लिए ड्राइवर, कंडक्टर और टेक्निकल स्टाफ की कमी की वजह से पूर्व सरकारों ने बसें तो खरीदी, लेकिन ड्राइवर, कंडक्टर और टेक्निकल स्टाफ ना होने की वजह से सालों भर से वो बसें खड़ी हैं।
क्यों खड़ी हैं वो बसें? हाँ। तो अब आप परिवहन मंत्री हैं, Cabinet Minister हैं, सरकार आपकी है, आपके पास पूरा का पूरा हम कहें कि बहुमत है, तो आप भर्ती कीजिए ना उन 400 बसों को बेड़े से निकाल के रोड पे डालिए। क्यों निजीकरण करना चाह रहे हैं आप?
उसके लिए हमने 725 ड्राइवर भर्ती करने की हमारी योजना है और 21 दिसंबर से हम उनके टेस्ट वगैरह ले रहे हैं और जनवरी माह तक हम सवा सात सौ ड्राइवरों को भर्ती करके जो 400 बसें यार्ड के अंदर खड़ी हैं, हम सबको रोड पर लाने का काम करेंगे।
अब जो नई नई बसेज आएंगी ये कितनी आएंगी,
इसके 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 लिए हमने जो स्कीम लेकर आए हैं, इसमें बस मालिक की होगी, ड्राइवर मालिक का होगा, परमिट हरियाणा रोडवेज़ का होगा और कंडक्टर भी हरियाणा रोडवेज़ का होगा। पर किलोमीटर के हिसाब से हमने तय किया है कि एक महीने में चौरासी सौ किलोमीटर बस सफ़र मिनिमम तय करेगी।
कितनी बसें आएंगी?
इसके लिए हम कम से कम दस हज़ार बसें हमें और आवश्यकता है, लेकिन जितनी भी रिस्पॉन्स हमें आएगा सुविधाओं को हम पूरा करने के लिए हम बसें लेकर आएंगे।
रोडवेज़ के जितने भी कर्मचारी संघ हैं, यूनियंस हैं, सभी लोग ये कह रहे हैं कि आप तो रोडवेज़ का नामो निशान मिटा देना चाहते हैं हरियाणा से, इसलिए आप प्राइवेटाइज कर रहे हैं, निजीकरण कर रहे हैं और लोगों का जो रोज़गार मिलने की उम्मीद होती थी रोडवेज़ में, वो रोज़गार की उम्मीद खत्म होती जा रही है।
ये बिल्कुल निश्चित तौर पर ये गलत बात है कि हम हरियाणा रोडवेज़ को प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं। हम हरियाणा रोडवेज़ को प्राइवेटाइजेशन नहीं कर रहे हैं। प्राइवेटाइजेशन करते तो हम रूट देते हैं, हम रूट नहीं दे रहे हैं। रूट हरियाणा रोडवेज़ का है, कंडक्टर भी हरियाणा रोडवेज़ का है और उन बसों को चलाने की पूर्ण रूप से जिम्मेवारी जनरल मैनेजर की होगी। हम ही तय करेंगे उस बस ने कौन से रूट पर चलना है और ये दस साल तक के लिए हमने पॉलिसी तय की।
एक बात और कि जो बस है वो निजी मालिक की होगी, जो ड्राइवर है वो निजी मालिक का होगा, और जो सबसे ज़्यादा सेफ्टी के लिहाज से हम देखें तो ये बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है कि एक निजी ड्राइवर बस को चलाएगा और वो उसकी ट्रेनिंग कितनी हुई होगी, एक्सपीरियंस कितना होगा, ये वाली जो कमान है वो आपके हाथ से निकल जाएगी, आपके जनरल मैनेजर के हाथ से निकल जाएगी, सरकार के हाथ से निकल जाएगी।
इसके लिए हमने जो स्कीम ये ड्राइवर भर्ती करने के लिए एडवर्टाइज़ किए तो हमने इसमें पढ़े लिखे driver minimum matric matric pass लड़के उसके अंदर हमने लिए हैं और हैवी जो लाइसेंस है और तीन साल का अनुभव जिसके पास है, हम सवा सात सौ उन ड्राइवरों को भर्ती करने जा रहे हैं। उसके बावजूद भी हम उनका टेस्ट ले रहे हैं, जो टेस्ट क्वालिफाई करेंगे हम उन ड्राइवर को रखेंगे जो गाड़ी को सेफ चलाएंगे।
जी, एक जो दूसरा आरोप ये लग रहा है कि जो हरियाणा एक ऐसा स्टेट है जो कई राज्यों के लिए गेटवे है, जब पंजाब आना हो, जम्मू कश्मीर जाना हो, तो जो नेशनल हाईवे है वहाँ पर जो गोरख धंधा है, जो फर्जीपना है, सबसे ज़्यादा हरियाणा में होता है। आपको इस चीज़ का ज्ञान है?
इसके लिए हमने बाकायदा से हमारी आरटीए स्टाफ है, इस प्रकार से कोई इलीगल गाड़ी चलती है तो आरटीए स्टाफ हमारा समय समय पर चाहे ओवरलोडिंग है या इलीगल तरीके से चाहे दूसरे प्रदेश हमारे प्रदेश के अंदर जो गाड़ियाँ एंट्री कराएंगी, हम बाकायदा चेकिंग करते हैं और चालान करते हैं।
कहते हैं हज़ारों करोड़ का धंधा है कि जो प्राइवेट गाड़ियां हैं, ट्रक्स हैं, उनको निकालने के लिए लोग घूस लेते हैं, हफ्ते बंधे हुए हैं, महीने बंधे हुए हैं। कितनी सच्चाई है इसमें?
नहीं, नहीं, इसके लिए लोग कहते होंगे, लेकिन मैंने अपने विभाग में सभी आरटीएस को जिम्मेवारी दी है कि हम रेगुलर चेकिंग करेंगे और उनका हम समय समय पर हम रिव्यू भी करते हैं कि आपने पर मंथ आपने कितने चालान किए, कितने ओवरलोड ओवरलोड चालान किए, वो सारा डाटा हमारे पास ऑनलाइन भी आता रहता है और हम समय समय पर हम रिव्यू करते रहते हैं।
राजनीति के आप पुराने खिलाड़ी हैं, आप पांचवीं बार चुनाव आपने जीता है, चार बार आप इनेलो से जीते, इस बार भारतीय जनता पार्टी से जीते। जो दोनों पार्टियां हैं उनमें क्या बेसिक डिफरेंस आपको लगता है इनेलो और भाजपा में?
मैं मैं चार बार इनेलो से विधायक रहा, वो अतीत की बात है और व्यक्ति ने भविष्य की सोचनी चाहिए। आज मैं भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता हूँ और पार्टी संगठन, बीजेपी संगठन के और माननीय मुख्यमंत्री की कृपा से हरियाणा प्रदेश के मुझे कैबिनेट मंत्री जिम्मेवारी दी गई है। मैं निष्ठा से काम कर रहा हूँ, करूँगा।
जो भ्रष्टाचार की बात हम बार बार इसलिए कर रहे हैं, पहला सवाल भी यही था, अभी दोबारा भी यही कर रहे हैं, इसको कम करने के लिए, क्योंकि आपको इतना एक्सपीरियंस भी है, ऐसे कौन से कदम हैं जो उठाए जा रहे हैं जिनको जनता को आप बताना चाहें कि जी पहली सरकार तो ऐसा करती थी, लेकिन हमने ये भ्रष्टाचार ख़त्म करने के लिए इस सिस्टम को बदल के यहाँ से यहाँ किया।
जिस प्रकार से सबसे पहले बदनामी कोई सरकार रही हो तो उसमें जो सबसे ज़्यादा जो बदनामी का अड्डा था, हम जो रजिस्ट्री होती है, तहसील होती है, उसको मानते थे। लेकिन आज मौजूदा हरियाणा प्रदेश की सरकार ने ऑनलाइन सिस्टम करने के बाद सेम डे रजिस्ट्री हो जाती है और सेम डे ही इंतकाल दर्ज हो जाता है।
परिवहन विभाग की बात हम कर रहे हैं।
इसके लिए जिस प्रकार से पहले कोई मालिक गाड़ी लेता था तो पहले वो एमवीआई के पास करा, पास कराता, चक्कर काटने पड़ते गाड़ी पास कराने के लिए। उसके बाद वो कोर्ट में जा कर के पेपर फाइल तैयार करता, तीसरा फिर जाकर अथॉरिटी में जाता वो, जहाँ पर उसको नंबर लेना है। कई चक्कर काटने के बाद भी उसको आरसी वगैरह समय पर नहीं मिलती थी। लेकिन अभी अंडर कंसिडरेशन स्कीम है, हम एक स्कीम लेकर आ रहे हैं कि जो भी मालिक को गाड़ी लेगा एजेंसी में ही वो पास होगी, एजेंसी से ही नंबर अलाट होगा और नंबर लेकर और उसको बाहर निकाला जाएगा। ऐसी हम सुविधाएं दे रहे हैं तो किसी व्यक्ति को इसकी असुविधा नहीं होगी।
जी, मतलब एक जगह ही उसका जो काम है वो हो जाएगा।
एक ही ए, उसी एक स्थान पर हो जाएगा।
परिवहन मंत्री हैं आप, और जो हरियाणा रोडवेज़ की बसें हैं, साधारण बसें, उसमें यात्रा किए हुए कितने रोज़ हो गए आपको?
मैं निश्चित तौर पर कहता हूँ, मुझे हरियाणा रोडवेज के मंत्री बनने के बाद तो यात्रा नहीं की, तो निश्चित तौर पे मैं करूँगा, क्योंकि मेरा विभाग है तो विभाग में ना हो और हमें करनी भी चाहिए, तो निश्चित तौर पर मैं यात्रा करूँगा। जिस दिन यात्रा करूँगा आपको मैं निश्चित तौर पर टेलीफोन जरूर करूँगा, आप मेरे साथ चलिए, आज मैं यात्रा कर रहा हूँ।
ज़रूर, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपके साथ चलें। और हम जो ये हाईवे पे ढाबा है ना, यहाँ पे भी आपको चाहेंगे कि आप एक बार वहाँ पे रुक के भी रोटी खाएं, और वहाँ पे रोटी खाते समय आप देखें कि एक साधारण यात्री की किस तरीके से छिल उतारी जाती है वहाँ पे, उन पर क्या कोई कंट्रोल नहीं है आपका?
इसके लिए आपके ने, आपकी मीडिया ने चलाया था। मैंने पिपली के अंदर इस प्रकार की एक विजिट की थी। मैंने सारा अपना स्टाफ गाड़ी छोड़ के आधा किलोमीटर पैदल चल करके मैं लोगों के बीच में जाकर बैठा था और मैंने चाय का भी ऑर्डर दिया, खाने का भी ऑर्डर दिया, मैंने रेट भी पूछे, लेकिन किसी कंडक्टर ने मेरी पहचान कर ली, जिस वजह से वो एकदम से अलर्ट हुए। उसके बावजूद भी मैं पिपली जो ढाबा था उनको अलर्ट करके आया था। और जिस प्रकार से उसके बाद मैंने जो आम यात्रियों के लिए टॉयलेट वगैरह है वो भी चेक की, वो गंदी पाई, तो तुरंत मैंने आदेश दिया कि तुरंत इनको अच्छे ढंग से बनाया जाए और ढाबा है जो उसकी रिपेयर की जाए। तो उसके लिए 26 लाख से ज़्यादा तो कंटीन थी, उसका पैसा मैंने मंजूर किया है और साढ़े चार लाख के करीब जो टॉयलेट वगैरह बनने थे उसका आते पैसा मैंने मंजूर किया और उसका काम अब जल्दी हो जाएगा।
चलिए, जो आपकी इच्छा है कि एक साधारण व्यक्ति बन के आप बस में ट्रैवल करें, उसमें हम आपकी मदद करेंगे और हम आपको मेकअप करेंगे, आपकी वेशभूषा भी बदलने की कोशिश करेंगे, कोई पहचानेगा नहीं, ताकि असलियत आपके सामने आए, जो ज़्यादा मुश्किल बात नहीं होगी। Chakravyuh में सवालात का दौर जारी है और इस वक्त सवालों के Chakravyuh में है आपके अपने चहीते Cabinet Minister Krishnalal Panwar साहब। हम जानते हैं आप कहीं मत जाइए, रिमोट को हाथ मत लगाइए, मिलते हैं एक छोटे से कमर्शियल के बाद। आपका परिवहन विभाग है, इसमें सुधार की कितने परसेंट गुंजाइश है? आम आपके कर्मचारी हैं वो तो कह रहे हैं हमें तो बेरोजगार कर दिया जी, हमारे तो बच्चे भूखे मर जाएंगे।
ब्रेक के बाद Chakravyuh में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर स्वागत है। आज Chakravyuh में है आपके अपने Cabinet Minister Haryana के परिवहन मंत्री और हाउसिंग जिनके पास है Krishnalal Panwar साहब। पंवार साहब, ब्रेक में जाने से पहले हम बातचीत कर रहे थे जो भ्रष्टाचार का विभाग माना जाता है परिवहन को। अब हम हाउसिंग में आते हैं। हाउसिंग को भी बराबर का मलाईदार महकमा माना जाता है और हर एक की कोशिश रहती है कि ये दो विभाग मिले, दोनों आपके पास हैं। तो जो हाउसिंग वाले जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें भी भ्रष्टाचार को नियमित करने के लिए या कम करने के लिए कुछ कदम आपकी सरकार या आप उठा रहे हैं?
हाउसिंग विभाग मलाई वाला महकमा नहीं, सेवा का ये बोर्ड है। मैं 2024 जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर छः साल में पहले इसका चेयरमैन भी रहा हूँ, क्योंकि हाउसिंग बोर्ड जो है इसमें लगभग ई डब्ल्यू एस गरीब लोगों के लिए मकान बनाए जाते हैं। आज हरियाणा हाउसिंग बोर्ड के अंदर अठहत्तर हज़ार मकान हैं, जिसमें से बावन हज़ार ई डब्ल्यू एस के हैं। केवल वो पचास गज या साठ गज में बनाए जाते हैं, जो केवल गरीब आदमियों के लिए वो बनाकर दिए जाते हैं।
जी। क्या वो असली गरीबों तक पहुंचते हैं या फिर उसमें जो झोल होता है?
हाँ, उसके लिए हमने नॉर्म, उसके लिए हम जब भी इसको जब भी स्कीम को फ्लोट करते हैं उसमें नॉर्म तय है, इनकम का है, बीपीएल का है, तो जो नॉर्म पूरे करता है उनको फार्म भरा करके और मकान बनाकर उनको अलाट कर दिए जाते हैं।
अभी कोई ऐसी ताज़ा स्कीम आने वाली हो गरीबों के लिए?
इस हाँ, इस इसके लिए लगभग सभी डिस्ट्रिक्ट, काफ़ी डिस्ट्रिक्टों के अंदर कार्यरत चल रहे हैं और भविष्य में भी अंदर हम ई डब्ल्यू एस के मकान बनाने जा रहे हैं। अब भी बाईस हज़ार मकान अंडर कंसिडरेशन है, जिसमें से उन्नीस हज़ार ई डब्ल्यू एस के गरीब आदमियों के लिए।
जी, आपकी जो हरियाणा की सरकार है, मनोहर लाल खट्टर साहब की सरकार हो या केंद्र में मोदी साहब की सरकार हो, आप बार बार नारा देते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। कितनी बेटियां हैं जो कॉलेज तक पहुंच पाती हैं, हाई सेकेंडरी स्कूल तक पहुंच पाती हैं? परिवहन विभाग उनको स्कूल तक पहुंचाने के लिए या कॉलेज तक पहुंचाने के लिए कुछ कर रहा है? हमने तो देखा नहीं ज़मीन पर।
इसके लिए माननीय देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का मैं बहुत इस बात के लिए आभारी हूँ, धन्यवाद करता हूँ, जिन्होंने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान हमारे ज़िला पानीपत से शुरुआत की थी और पूरे हिंदुस्तान में हरियाणा की जो रेशो थी सबसे कम थी, जो 800 से ऊपर थी। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बताते हैं, जो रेशो पहले थी आज हरियाणा प्रदेश के अंदर कई डिस्ट्रिक्ट में तो 900 करीब भी पहुंच चुकी है। पिछला जो रेशो था उससे अचीवमेंट किया है।
इसलिए हरियाणा प्रदेश के अंदर इस प्रकार से जैसे आपने कहा कि लड़कियां एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए, क्योंकि मौजूदा सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने महिलाओं का सम्मान के लिए, बेटियों को पढ़ाने के लिए हमने वायदा किया है और उसके लिए हम अपने विभाग की तरफ से एक योजना बहुत जल्दी लेकर आ रहे हैं कि पूरे हरियाणा प्रदेश में चाहे कॉलेज हैं या टेक्निकल कॉलेज हैं या स्कूल हैं, हम उन सभी लड़कियों को बस प्रोवाइड कराएंगे जिससे बच्चों को स्कूल तक, कॉलेज तक आने जाने की किसी प्रकार की असुविधा ना हो।
क्या योजना होगी वो? कब तक हो जाएगा ये?
इसके लिए मैंने अपने डिपार्टमेंट से आदेश दिए थे। टेक्निकल डिपार्टमेंट की रिपोर्ट तो आ चुकी है कितने हमारे टेक्निकल कॉलेज हैं। अभी शिक्षा विभाग की तरफ से रिपोर्ट आनी बाकी है, उसके बाद हम स्कीम लागू करेंगे।
हरियाणा नंबर की जब हम गाड़ियों को सड़क पे देखते हैं तो जो कुछ लोग हैं वो डर के साइड पे कर लेते हैं। जैसे आमतौर पर जो फौजी भाइयों की गाड़ियां होती हैं उसमें रफ़ ड्राइविंग कभी-कभी देखने को मिलती है। वैसी रफ़ ड्राइविंग हरियाणा नंबर की गाड़ियों में, चाहे वो आम आदमी की गाड़ी हो चाहे आपकी रोडवेज बस हो, मतलब सड़क पे बिल्कुल राजा की तरह निकलते हैं। तो जो लाइसेंस दिए जाते हैं वो अधिकतर लाइसेंस ऐसे हैं, हम कई उस पर प्रोग्राम भी कर चुके हैं कि दलालों की मार्फत मिल जाते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस की हम बात कर रहे हैं। तो इसमें कुछ सुधार की गुंजाइश है या इसी तरीके से सड़क पर आतंक रहेगा हरियाणा की गाड़ियों का?
हाँ, इसके इसके लिए इसके लिए हमने फैसला लिया, इस इसके लिए भी हमने फैसला किया। अब मौजूदा हम अठारह डिपो के अंदर केवल बस ट्रेनिंग दे रहे हैं हैवी लाइसेंस की, केवल बसों के लिए। लेकिन हमने फैसला लिया है हम सभी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर ड्राइविंग ट्रेनिंग ट्रेनिंग स्कूल खोलेंगे और उस ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल के अंदर खाली बस नहीं, उसमें चाहे ट्रक है, बस है, क्रेन है, जेसीबी है, कार है, मोटरसाइकिल है, ट्रैक्टर है, सभी प्रकार की ट्रेनिंग देंगे, जिससे ट्रेन ड्राइवर जब गाड़ी पर आएगा तो जो हमारे एक्सीडेंट हैं होते हैं ज़्यादा, उनमें भी कमी आएगी।
जो हाईवेज़ आपके राज्य से निकल रहे हैं, हरियाणा के राज्य से निकल रहे हैं, उनको और विश्व स्तरीय बनाने के लिए कोई योजनाएं आपकी हों? हालांकि वो आपका विभाग नहीं है, एनएच का रहता है, लेकिन कुछ सिफारिशें आपकी तरफ से की गई हों, कुछ नई सड़कें आ रही हों?
नहीं नहीं, इसके लिए माननीय प्रधानमंत्री ने जब पीछे जो पूर्व सरकारों के अंदर जो केएमपी है, जो पलवल से हमारा कुंडली तक का था एक्सप्रेस हाईवे, वो बिल्कुल ठंडे बस्ते में था और कुंडली से लेकर अब गाजियाबाद तक पूरा हाई एक्सप्रेस हाईवे बनाने के लिए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आधारशिला रखी है और वो काम केएमपी का जो सालों भर से बंद पड़ा था बहुत जल्दी शुरू हो जाएगा और जिससे सभी लोगों को उसकी बहुत सुविधा मिलेगी। और दिल्ली के अंदर मैं मानता हूँ फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा जो ट्रैफिक है वो डाइवर्सन हो जाएगी।
दिल्ली में अभी सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि जिस गाड़ी का 2000 सीसी से ज़्यादा का इंजन होगा उसको रजिस्टर नहीं किया जाएगा। क्या ऐसी ही कोई स्कीम हरियाणा में आने वाले समय में लाने की उम्मीद हो? पॉल्यूशन को लेकर ये सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया।
चाहे केंद्र की सरकार है चाहे प्रदेश की सरकार है, तो केंद्र की सरकार ने भी सभी प्रदेश की सरकारों ने पोल्यूशन राहत प्रदेश बनाना चाहिए, इसलिए दिल्ली की सरकार ने जो फैसला लिया है वो पोल्यूशन से संबंधित लिया है। तो मौजूदा हरियाणा सरकार भी पोल्यूशन से से संबंधित चाहे ईटीपी प्लांट लगाकर, चाहे सफाई अभियान, स्वच्छ अभियान लागू करके हरियाणा प्रदेश के अंदर जो पोल्यूशन है उसको कम कर, करने के लिए योजना बना रही है।
ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है,
और जो माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है हम उनका सम्मान करते हैं और प्रदेश की सरकार माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो फैसले के जो हुआ है उसकी जो गाइडलाइन है हम उन पर चल कर के पोल्यूशन फ्री प्रदेश बनाएं।
मतलब हरियाणा में भी आने वाले समय में जो बड़ी गाड़ियां हैं 2000 सीसी वाली, उनका रजिस्ट्रेशन बंद हो सकता है इकतीस मार्च के बाद, ये फैसला है।
इसके लिए इस इस इसके लिए अभी कोई ऐसी योजना नहीं है, लेकिन ट्रिब्यूनल का जो फैसला है जिस प्रकार से एनसीआर में है दस साल और पंद्रह साल की एज की जो बसें हैं वो हरियाणा में भी चल नहीं पाएंगी।
अभी जो आपकी हरियाणा की सरकार है उस पर बार बार आरोप ये लगता है कि ये बहुत ही धीमी गति की सरकार है, करप्शन नहीं हो रहा है इस चीज़ को मानते हैं, या फिर करप्शन हो रहा है उसकी वैल्यू बहुत बढ़ गई है। पहले आम आदमी को जो काम भ्रष्टाचार के मार्फत करवाने के लिए पाँच सौ रुपये देने पड़ते थे, अभी उसके लिए पाँच हज़ार देने पड़ते हैं, लेकिन काम उसमें जारी है। और वहीं पे दूसरा आरोप ये लगता है कि जो आपकी सरकार है इसको अफसरशाही चलाती है, मंत्रियों को इतने ज़्यादा अधिकार प्राप्त नहीं है जितने होने चाहिए।
बिल्कुल ये बात गलत है कि हरियाणा प्रदेश के अंदर करप्शन की सरकार है। मैं एक मैं इसमें मैं माननीय मुख्यमंत्री जो मनोहर लाल खट्टर जी हैं, इस पर अपोजिशन का लोग भी या कोई नेता भी कोई उनके ऊपर कोई आरोप नहीं लगा सकता कि माननीय मनोहर लाल खट्टर जी सौ परसेंट।
करप्शन की सरकार नहीं हम कह रहे हैं, नहीं वो हम भी कह रहे हैं, वो हम भी कह रहे हैं, लेकिन मनोहर लाल खट्टर साहब पे कोई आरोप नहीं लगा रहे।
मैं देखो, मैं ये कहता हूँ कि जिस जिस पर
हम ये कह रहे हैं कि जो आपकी सरकार है उसमें भी करप्शन हो रहा है। पहले जो काम पाँच सौ रुपये में हो जाता था उसके लिए पाँच हज़ार देने पड़ रहे हैं, मतलब रिस्क फैक्टर ज़्यादा बढ़ गया भ्रष्टाचार का।
जिस प्रदेश जिस प्रदेश का मुख्यमंत्री सौ परसेंट ईमानदार हो उस प्रदेश के लिए इससे बड़ी कोई बात हो नहीं सकती।
हाँ। हाँ।
दूसरी बात आपने कही कि आज के मौजूदा सरकार अफसर से ही अफसर चला रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मौजूदा सरकार हरियाणा प्रदेश का मुख्यमंत्री और मंत्री और सभी एमएलए मिलकर सरकार चला रहे हैं। अफसर जो ब्यूरोक्रेट हैं उसकी ड्यूटी सरकार में अपने पद पर रहकर कार्य करने की है। लेकिन
आपके सांसद तो यहाँ तक बयान देते हैं कि जो अफसर हैं वो आपके फ़ोन तक नहीं सुनते।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं नहीं
अफसर जो हैं वो सीधे आके मंत्री से तू तू मैं मैं पे उतर आते हैं। अनिल विज साहब का उदाहरण आपने देखा भी है।
नहीं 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 नहीं, इस पर, इस प्रकार से किसी प्रशासनिक अधिकारी को, एक प्रतिनिधि को इस प्रकार का जवाब देना वो गलत है।
हाँ,
तो कोई भी प्रशासनिक बड़े से बड़े अधिकारी क्यों ना हो, आम जनता के साथ या प्रतिनिधि के साथ इस प्रकार का व्यवहार करेगा, निश्चित तौर पर उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
अभी आपकी सरकार को तबादलों की सरकार कह रहे हैं, सेट ही नहीं हो पा रही है, रोज़ कोई ना कोई तबादले हो जाते हैं, होते भी बड़ी संख्या में, चाहे आई ए एस हों चाहे प्रशासनिक अधिकारी हों, क्यों इतने तबादले क्यों?
क्यों ऐसे सरकार हर ऑफिसर की कार्यशैली को देखती है, तो कोई भी अधिकारी अपने स्थान पर रहकर ठीक रूप से कार्य नहीं कर पाए तो निश्चित तौर पर प्रावधान है ट्रांसफ़र का। तो ऐसा चाहे सबॉर्डिनेट है चाहे वरिष्ठ अधिकारी है, तो तबादला करना सरकार का अधिकार है और समय समय पर एक कर, होते भी रहे हैं और करते भी हैं।
अभी जो आपका परिवहन विभाग है इसमें सुधार की कितने परसेंट गुंजाइश है?
इसमें निश्चित तौर पर जिस प्रकार से हम नई नई स्कीम लेकर आ रहे हैं, तो निश्चित तौर पर हरियाणा प्रदेश वासियों को बस सुविधाएं की आपको पूरी मिलेगी, जिससे आम नागरिक कहेगा जो स्कीमें लेकर आए हैं वो प्रदेश हित में है, जनता हित में है।
लेकिन जो आम आपके कर्मचारी हैं वो तो कह रहे हैं हमें तो बेरोज़गार कर दिया है जी, हमारे तो बच्चे भूखे मर जाएंगे, क्योंकि आने वाले समय में ड्राइवर्स की नौकरी तो निकलेंगे नहीं, अब वो तो प्राइवेट हाथों में चली जाएंगी।
नहीं नहीं, इस प्रकार से प्रजातंत्र के अंदर हर व्यक्ति को अपनी मांग मांगने का अधिकार है। कर्मचारी नेताओं ने ये बात कही जो कह रहे हैं, मैं हरियाणा रोडवेज की सात यूनियन है, मैंने दो बार सभी यूनियन के नेताओं से मीटिंग की है और मैंने दोनों बार उनको ये अवगत कराया है कि हम ये स्कीम ले, ले, लेकर आ रहे हैं।
जी,
उन्होंने हमें एक बात की थी, आप रूट प्राइवेट रूट नहीं देना, तो हमने वायदा किया है, आज भी वायदा कर रहे हैं कि हम हरियाणा प्रदेश के अंदर नया कोई परमिट नहीं देंगे। हम परमिट नहीं दे रहे हैं, केवल हम बस को हायर कर रहे हैं। परमिट हरियाणा नहीं नहीं नहीं, परमिट हरियाणा रोडवेज का है, कंडक्टर हमारा है और उस पर पूर्ण रूप से कंट्रोल हमारे जीएम का है।
तो वो तो परमिट देने वाली जैसी बात हो गई ना।
जब नई बसें आएंगी तो निश्चित तौर पर कंडक्टर भी तो भर्ती होंगे।
इसमें आरोप ये लगता है कि चहेतों को आप ज़्यादा परमिट देंगे।
नहीं नहीं, इसमें कोई चीज़, इसमें पीक एंड चूज की बात नहीं होगी, इसमें ई टेंडरिंग होगी और जो जो उसमें कम रेट का जो आएगा हम उसको देंगे।
जी, हमारे साथ आज सवालों के घेरे में कैबिनेट मंत्री Krishnalal Panwar साहब थे। अब ये हमारे सवालों के Chakravyuh में कितने अंदर गए, कितने बाहर आए, कितने सवालों का ईमानदारी से जवाब दिया और कितने सवालों के जवाब गोलमोल कर गए, ये फैसला हमेशा की तरह आप ही करेंगे। मंत्री जी, आपने कीमती समय में से समय निकाला, Chakravyuh में आए, हमसे बातचीत की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आप कहीं मत जाइए, बने रहिए ईटीवी के साथ। खबरों का सिलसिला बदस्तूर जारी है।